सभी दोस्तों का chanakya Niti यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आइए दोस्तों, जो हमारे नेक्स्ट प्रश्न है उनको मॉक टेस्ट के रूप में करते हैं। हमने 600 प्रश्न कर लिए हैं भाई। इन क्वेश्चनों को विद एनालाइज भी किया हुआ है बिल्कुल डिटेल में। अगर अभी तक आपने हमारी पीछे की क्लास नहीं देखी है तो ज़रूर देखना। अगर आपको इन्हीं क्वेश्चनों की पीडीएफ की ज़रूरत है तो जो नीचे नंबर दिया गया है आप उस पर मैसेज कर दीजिए, आपको बिल्कुल फ्री पोस्ट पीडीएफ मिल जाएगी, क्योंकि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आप अपना सौ परसेंट प्रीवियस ईयर क्वेश्चनों में देते हैं तो Haryana Gk आपकी बेहतरीन हो जाएगी और हरियाणा ग्रुप डी में आपके लिए काफ़ी यूजफुल प्रश्न होंगे। तो आज के क्वेश्चनों को देखते हैं भाई। हरियाणा सरकार ने यह योजना गतिविधि अनुमुख शिक्षा हेतु 2014 में शुरू की है भाई। मुख्यमंत्री शिक्षा दीक्षा योजना, शिक्षा परियोजना या मुख्यमंत्री सर्व शिक्षा अभियान या इनमें से कोई नहीं। तो सही जवाब क्या आएगा भाई? जिन्होंने प्रैक्टिस लगाई है वो ईमानदारी से बताना भाई आपका स्कोर क्या बनता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। तो भाई जो साथी नए आए हैं बस इतना काम करो, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मैसेज कीजिए, आपको पीडीएफ मिलेगी। आपका काम है चैनल को सब्सक्राइब करना और पीडीएफ को प्राप्त करना, अपनी तैयारी में इंप्रूव करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, हरियाणा के पानीपत में आयोजित असहयोग आंदोलन की पहली बैठक को लीड किसने किया भाई? हरियाणा के पानीपत में जो असहयोग आंदोलन की बैठक हुई है उसको लीड किसने किया, नेतृत्व किसने किया भाई? चौधरी लालचंद ने, बाल मुकुंद गुप्त ने, लाला लाजपत राय ने, नेकीराम शर्मा ने। बिल्कुल very very most important question है, स्टाफ नर्स एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है 2021 में, तो इसलिए कह रहा हूँ कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को एक बार आप जरूर रिवाइज करें। अगर आपको कुछ क्वेश्चनों के आंसर भी दिखाई देते हैं ना इस पीडीएफ में, तो आपके अंदर ईमानदारी है ना भाई, आप अपना सौ परसेंट देना चाहते हैं तो बता देना कि सर मेरा स्कोर इतना बनता है इस सीरीज में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान की अभियान की अक्षमता पहचान किसने की? देखो क्वेश्चन घुमा के दिया गया है, लेकिन क्वेश्चन कुछ नहीं है, सीधा सा प्रश्न पूछा है। सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना किसने की, खोज किसने की भाई? सलीम अली ने, डेविड एटनबेरो ने, पीटर जैक्सन ने, स्टीव इरविन ने। बताओ भाई किसने की है? देख लो कितना आसान प्रश्न है। सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान की यानी अभ्यारण्य की स्थापना किसने की है? तो हरियाणा के पहले साहित्य अकादमी पुरस्कार विजेता कौन है भाई? हरियाणा के ऐसे व्यक्ति कौन है जिसको पहली बार साहित्य अकादमी पुरस्कार से नवाजा गया है? सुंदर विलास सिंह, उर्मी कृष्णा, विष्णु प्रभाकर, अली बख्श। देखो भाई ये भी आपके लिए जबरदस्त क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हरियाणा का इतिहास किसने लिखा भाई? हरियाणा का इतिहास नामक पुस्तक लिखने वाले व्यक्ति का नाम पूछा है। बनारसी दास गुप्ता, राम सिंह जाखड़, पंडित श्री राम शर्मा, पंडित नेकी राम शर्मा। पुस्तक आपके एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट होंगी, जैसे कि रत्नावली पूछी जाती है, कई बार आ चुकी है, तो ये याद कर लेना भाई, ठीक है। हरियाणा की पहली महिला भी जो राजनीति में थी, जिसने राज्य के राज्यपाल के रूप में भी कार्य किया है, तो कौन थी भाई वो? सन्नो देवी है, चंद्रावती है, चंद्रकला है, रेणुका बिश्नोई है। तो ऐसी पहली महिला भाई जिसने राज्य के राज्यपाल के रूप में भी कार्य किया है, कौन है भाई वो? देख लो भाई कौन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, तो भाई एक एक प्रश्न आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप इन क्वेश्चनों को प्रैक्टिस करते हैं ना तो आपके एग्जाम में और आपकी नॉलेज में कितना इंप्रूव होगा आप खुद आकलन कर लेना। निम्नलिखित में से कौन सा कवि भाई खुशीराम शर्मा की कृति से संबंधित नहीं है? जो खुशीराम शर्मा है भाई उसकी कौन सी रचना नहीं है, सीधा सा प्रश्न पूछा है, ठीक है ना, कौन सी रचना नहीं है, ये क्वेश्चन भी आ चुका है। और जो आपके सामने क्वेश्चन है ना, निम्नलिखित में से कौन सा कवि खुशीराम शर्मा की कृति नहीं है, कौन सी रचना नहीं है भाई खुशीराम शर्मा की, ठीक है ना। देख लो भाई, राणा निमंत्रण है, युद्ध चरित है, सूरसागर है, गुरु गोविंद सिंह है। ये क्वेश्चन पिछले सेट में भी आ चुका है। तो ये क्वेश्चन ऐसे पूछ लेते हैं कि कौन सी रचना किसकी नहीं है, ये नहीं पूछते कि ये रचना किसकी है, किसकी नहीं है ये पूछ लेते हैं, ये ध्यान करना भाई, ठीक है। तो बिल्कुल आसान प्रश्न है भाई, जिन्होंने याद किया वो बता देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, हरियाणा में महेंद्रगढ़ किला किसके द्वारा बनाया गया भाई? हरियाणा में महेंद्रगढ़ किले का निर्माण किसने किया? नरेंद्र सिंह ने, महेंद्र सिंह ने, पृथ्वीराज चौहान ने, तात्या टोपे ने। भाई हरियाणा में महेंद्रगढ़ किला किसके द्वारा बनाया गया था, ये क्वेश्चन है भाई बताना। हरियाणा में निम्नलिखित में से किसने जमींदारी लीग की स्थापना की है भाई? किसके द्वारा जमींदारी लीग चलाई गई है, कब चलाई गई है बताना भाई, कब चलाई गई है ये भी पूछा जाता है। सुचेता कृपलानी, पंडित नेकीराम शर्मा, सर छोटूराम, बनारसी दास गुप्ता। भाई जो साथी पहली बार आए हैं ना वो भी सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि आपका यही प्यार है जो हमें यहाँ पे क्लास देने के लिए कंटिन्यू मोटिवेशन देता है। और आपका ये प्यार दोस्तों आगे भी आपके लिए जितना बेहतर करना चाहेंगे दोस्तों उतना प्रयास करते रहेंगे, आपके प्यार की बदौलत है। सिर्फ आप चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको क्लास अच्छी लग रही है तो अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं, अपने दोस्तों से भी चैनल को सब्सक्राइब करवा सकते हैं। आपको बिल्कुल फ्री पोस्ट पीडीएफ प्राप्त हो जाएगी, आप मैसेज कर दीजिए बस। हरियाणा राज्य भाई औषधीय पादप बोर्ड की स्थापना किस वर्ष में की गई? हरियाणा राज्य औषधीय पादप बोर्ड की स्थापना किस वर्ष की गई है? 2003 में, 2005 में, 2002 में, 2004 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, किस वर्ष में चंडीगढ़ को भारत का पहला धुआं मुक्त शहर घोषित कर दिया गया? भाई किस वर्ष को हरियाणा सरकार ने, यानी किस वर्ष में चंडीगढ़ भारत का पहला धुआं मुक्त शहर बना भाई? 2002 में, 2004 में, 2007 में, 2018 में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, हरियाणा में सबसे पश्चिमी जिला कौन सा भाई? पश्चिमी, पूर्वी, ठीक है ना, ये याद करना भाई, पूर्वी दक्षिणी ये पूछे जाते हैं। तो हरियाणा में सबसे पश्चिमी जिला कौन सा है? फतेहाबाद, पानीपत, जींद, सिरसा। इससे आसान प्रश्न तो होगा नहीं भाई, गांव भी पूछे जाते हैं, गांव आपको पता ही होगा। तो सबसे पश्चिमी जिला कौन सा भाई? हरियाणा के पश्चिमी गढ़वाल में भाई किस नदी का उद्गम, यानी कौन सी नदी आती है जो हर की दून क्या है, हर की दून क्या ग्लेशियर को माना जाता है? तो हरियाणा की पश्चिमी गढ़वाल में किस नदी का उद्गम हर की दून ग्लेशियर को माना जाता है? दोन, घग्गर, हनुमान गंगा, सरस्वती। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं भाई।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में किस किसे भाई हरियाणा का पक्षी और जैव विविधता का क्षेत्र के रूप में मान्यता प्राप्त हुई है? भाई हरियाणा का ऐसा कौन सा पक्षी और जैव विविधता क्षेत्र के रूप में जिसको मान्यता प्राप्त हुई है, कौन सा भाई वो अभ्यारण्य? देखो भाई बिंडावास आर्द्र भूमि है, कालेश्वर वन्यजीव अभ्यारण्य है, बसई आर्द्र भूमि है या प्रयोगित सभी। किसको भाई पक्षी और जैव विविधता के क्षेत्र के रूप में मान्यता मिली हुई है, ये आपने बताना हरियाणा में। भाई राजा प्रभाकर वर्धन के शासनकाल में वर्धन वंश की राजधानी कौन सी थी? तो राजा प्रभाकर वर्धन के टाइम में वर्धन वंश की राजधानी पूछी भाई, कन्नौज, हिसार, थानेसर या इनमें से कोई नहीं। ये भी आपके लिए बिल्कुल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। भाई ओम प्रकाश चौटाला कितनी बार हरियाणा के मुख्यमंत्री रहे हैं? तो ओम प्रकाश चौटाला भाई कितनी बार हरियाणा के मुख्यमंत्री रहे हैं और सबसे लंबे समय तक हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन रहे हैं? हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री का कार्यकाल कब से कब तक रहा है, ये भी बताना भाई, ठीक है। ओम प्रकाश चौटाला कितनी बार हरियाणा के मुख्यमंत्री बन चुके हैं भाई, बताइयो। तो हरियाणा के निम्नलिखित स्वतंत्रता सेनानियों में से भाई किसे बल्लभगढ़ का शेर कहा जाता है? तो बल्लभगढ़ का शेर के रूप में कौन जाना जाता है? नूर अहमद खान, राजा नाहर सिंह, राव तुलाराम, राय बहादुर लाला मुरलीधर। तो बताना भाई हरियाणा के निम्नलिखित में से स्वतंत्रता सेनानी जो दिए गए हैं, तो बल्लभगढ़ का शेर किसको कहा जाता है? तो बल्लभगढ़ का शेर किसको बोलते हैं ये बताना भाई, ठीक है। तो निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार भाई हरियाणा के चरी नृत्य से संबंधित है? तो कौन सा त्यौहार ऐसा है जो हरियाणा के चरी नृत्य से संबंधित माना जाता है? नवरात्रि, तीज, गुग्गा नवमी, होली। तो कौन सा त्यौहार भाई हरियाणा के चरी नृत्य से संबंधित हो जाएगा? बताइए भाई हरियाणा के चरी नृत्य से संबंधित कौन सा त्यौहार है? सिंधु घाटी सभ्यता का निम्नलिखित में से कौन सा केंद्र हरियाणा में पाया जाता है? तो सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थल हरियाणा में मिलता है भाई? मिताथल, बिराना या भगवानपुरा, अप्रयोगित सभी। तो कौन से स्थल मिलते हैं भाई हरियाणा में सिंधु घाटी सभ्यता के, ये भी प्रश्न देखना भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों आपके लिए। तो भाई आपके लिए ये सीरीज चली हुई है हमने बिल्कुल डिटेल में, क्योंकि बच्चे पूछते हैं कि सर हमें क्लास नहीं मिल रही। अगर आप एन टी ए बेस एक हज़ार प्लस जो हमने क्वेश्चन प्ले लिस्ट में आप ढूंढोगे ना, आपको सीरीज में मिलेगी भाई। आप ध्यान से देखते नहीं, आप सिर्फ ये चाहते हैं कि हमें पीडीएफ मिल जाए। एक बार आप क्लासों का रिव्यू देखिए, उसके बाद आप पीडीएफ को लीजिए। वैसे पीडीएफ को मत लीजिए। अगर आपको पीडीएफ में ये लगे कि सर आपको डिटेल में जो आपने पीडीएफ दी है उसमें हमें बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है, तो आप पीडीएफ लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वैसे क्यों करें? तो मैं यही कहूँगा भाई हरियाणा ग्रुप डी में बहुत कम समय बचा है। जो साथी भाई तैयारी करें ना कंटिन्यू, उन्हीं के सिलेक्शन पे वो है भाई। हरियाणा के निम्नलिखित में से किस जिले की सीमा भाई राजस्थान से जुड़ी है? कौन सा जिला की सीमा जो राजस्थान से जुड़ी हुई है, बताइए भाई। अम्बाड़ा, पलवल, महेंद्रगढ़, यमुनानगर। तो हरियाणा का ऐसा कौन सा जिला है जिसकी सीमा राजस्थान से लगती है?
हरियाणा के रोहतक में भाई अठारह सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया भाई? रोहतक से अठारह सत्तावन की क्रांति को लीड करने वाले व्यक्ति कौन थे भाई? राजा नाहर सिंह, हसन अली खान या रिसालदार बिशारत खान या नवाब अब्दुल रहमान? बताइए रहे इसका आसान तो क्या प्रश्न होगा। हरियाणा के किस शहर को चेरापूंजी कहा जाता है? कितनी बार ये क्वेश्चन पिट चुका है आपके सामने। हरियाणा के किस शहर को चेरापूंजी कहा जाता है? तो हरियाणा का ऐसा कौन सा शहर है जिसको हम चेरापूंजी बोलते हैं? तो हरियाणा के चेरापूंजी के रूप में कौन सा शहर जाना जाता है? निम्नलिखित में से किसे हरियाणा का लोक नाट्यशाला का पिता कहा जाता है? हरियाणा का लोक नाट्यशाला का पिता किसको बोल बोला जाता है? अली बख्श को, लक्ष्मी चंद को, दयाचंद को, मुकेश यादव को। तो किस व्यक्ति को हरियाणा का लोक लोक नाट्यशाला का पिता कहा जाता है? ठीक है ना, ये भी क्वेश्चन आपको देख लेना भाई, लोक नाट्यशाला का पिता के रूप में किसको जाना जाता है? हरियाणा का कुरुक्षेत्र भाई, हरियाणा का कुरुक्षेत्र जिला निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय राजमार्ग के निकट आता है भाई? कौन से राष्ट्रीय राजमार्ग के निकट भाई कुरुक्षेत्र जिला बसा हुआ है? एन एच दो है, एन एच आठ है या एन एच एक या एन एच सात? ये देख लो भाई, एम पी एच डब्ल्यू में ये क्वेश्चन पूछा गया था, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा जो एग्जाम लिया गया है। तो हरियाणा का कुरुक्षेत्र जिला कौन से राष्ट्रीय राजमार्ग पर पड़ता है ये बताइए, ठीक है ना भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पंडित श्री राम शर्मा ने हरियाणा के निम्नलिखित में से किस साप्ताहिक समाचार पत्र को प्रकाशित किया? भाई आपको जो क्वेश्चन के नीचे व्याख्या दी गई है ना बिल्कुल डिटेल में, अगर आपको पीडीएफ में ध्यान से अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करेंगे, क्लास में आप प्रैक्टिस करेंगे प्लेलिस्ट में जाके, आपका भाई यहाँ पे इम्प्रूव Haryana Gk में बेहतर हो जाएगा। पिछली परीक्षाओं में से जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं वो आप डायरेक्ट कर पाएंगे। तो पंडित श्री राम शर्मा ने हरियाणा के निम्नलिखित में से किस साप्ताहिक समाचार पत्र का विमोचन किया, प्रकाशित किया, बताओ। हरियाणा समाचार है, हरियाणा तिलक है, संवाद तिलक है, ये सभी बताइए भाई। भाई मैसेज कर दिया करो आप, फ़ोन पे मैसेज मत करो। फ़ोन पे मैसेज करते हैं कई बच्चे, फ़ोन पे मैसेज करोगे या व्हाट्सएप पे मैसेज करोगे? फ़ोन पे तो आपको भाई पीडीएफ कैसे देंगे मैसेज में, आप व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिए, ओनली मैसेज कर दीजिए। एक या दो दिन में जब भी हम आपके मैसेज को सीन करेंगे आपको तुरंत पीडीएफ सेंड कर दी जाएगी। तो सुबह से मैं देख रहा हूँ मेरे पास तीन चार बच्चों के मैसेज फ़ोन।